संसद में आज तीसरे दिन भी नोटबंदी पर संग्राम जारी रहा, जिसके चलते दोनों सदनों में भारी हंगामा हुआ। शोरगुल के चलते राज्यसभा की कार्यवाही को कई बार स्थगित करना पड़ा। वहीं लोकसभा में जोरदार नारेबाजी को देखते हुए कार्यवाही को पूरे दिन के लिए स्थगित कर दिया गया। जैसे ही प्रश्नकाल की प्रक्रिया शुरू हुई, लोकसभा में कांग्रेस के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने नोटबंदी पर नियम छप्पन के तहत चर्चा की मांग की, जिसमें वोटिंग का प्रावधान है। खड़गे ने कहा कि नोटबंदी से लोग परेशान हैं, हमने स्थगन के लिए नोटिस दिया है, इसे स्वीकार करें और नियम छप्पन के तहत चर्चा शुरू कराएँ। वहीं वेंकैया नायडू ने कहा कि हम चर्चा के लिए तैयार हैं, तो विपक्ष हंगामा क्यों कर रहा है? कांग्रेस इस मुद्दे से ध्यान भटका रही है और चर्चा से भाग रही है। विपक्ष समझ गया है कि जनमानस उनके खिलाफ है। यहाँ विपक्ष की मांग है कि पीएम मोदी की मौजूदगी में सदन में चर्चा कराई जाए। वहीं राज्यसभा में बीजेपी कांग्रेस सांसद गुलाम नबी आजाद से माफी की मांग को लेकर हंगामा करती रही। दरअसल गुरुवार को गुलाम नबी आजाद ने नोटबंदी के चलते मरने वाले लोगों और शहीदों की तुलना की थी, जिस पर सरकार ने कड़ी आपत्ति जताई थी और इस बयान को कार्रवाई के रिकॉर्ड से हटा दिया गया था। हालाँकि माफी की मांग को खारिज करते हुए आजाद ने कहा कि देश को अव्यवस्था की कगार तक लाने के लिए बीजेपी को माफी मांगनी चाहिए। वहीं आजाद के बयान के खिलाफ बीजेपी कार्यकर्ता सड़क पर उतरे और उनके खिलाफ जमकर नारेबाजी की। तो आज तीसरे दिन भी नोटबंदी और आजाद के बयान पर संसद ठप रही। तो आज तीसरे दिन भी नोटबंदी और आजाद के बयान पर संसद ठप रही। संसद से लेकर सड़क तक नोटबंदी पर घमासान मचा है और अभी जो हालात है उसे देखते हुए अंदाजा लगाया जा सकता है कि आने वाले दिनों में भी संसद की कार्यवाही हंगामेदार रहेगी। देखते रहिए DB Live.